22 जनवरी को मुकेश अंबानी का 16 मंजिला किला जय श्री राम के रंग में रंगा हुआ था, ये आम बात नहीं थी। rajpalyadav द्वारा Bhagwa झंडा लिए मगन होकर नाचते हुए जय श्री राम के नारे लगाना आम बात नहीं थी। jackieshroff का नंगे पांव अयोध्या जाना और मंदिर की सीढ़ियों पर खुद पोचा लगाना ये आम बात नहीं थी। ranbirkapoor, Vicky Kaushal जैसे युवा एक्टर्स का धोती पहनकर प्राण प्रतिष्ठान समारोह में जाना आम बात नहीं थी। गुजरात के करोड़पति का Ram mandir निर्माण में तीन महीने तक मजदूरी करना आम बात नहीं थी।
तो आप मानते हैं ये नौकरी नहीं है, ये सेवा है भगवान के लिए?
हाँ, मैं सेवा के लिए आया हूँ। जो भी पैसा मुझे तनख्वाह यहाँ मिलेगा मैं राम भगवान मंदिर के ट्रस्ट में दान करके जाऊंगा। एक पैसा भी लेना।
अरे वाह, बहुत।
झारखंड की महिला का प्रण कि वो Ram mandir निर्माण के बाद ही कुछ बोलेगी, उसकी तीस साल की चुप्पी आम बात नहीं थी।
है। दरअसल उन्होंने पिछले 30 सालों से भी अधिक समय से Ram mandir निर्माण के लिए मौन व्रत धारण कर रखा है। इसके साथ ही उन्होंने संकल्प लिया कि Ram mandir निर्माण के बाद ही मौन व्रत तोड़ेंगे। अब Ram mandir के उद्घाटन के साथ ही संकल्प लेंगे मौन व्रत।
पहले दिन Ram mandir के दर्शन के लिए पांच लाख लोगों का सम्मिलित होना आम बात नहीं था। और arfa khanum जैसे सांपों का ये कहना कि मुझे लगा कि Bhagwa झंडा मेरे सीने में गाड़ दिया गया हो, सिर्फ ये बात आम है, क्योंकि कुछ कीड़े मकोड़े ऐसे होते हैं जिनकी फितरत कभी नहीं बदलती। वो पैदा भी कीड़े हुए थे और जीते भी कीड़े की तरह है और किसी के जूते के नीचे आकर इनकी मौत भी कीड़े की तरह ही होती है। और वैसे भी शुभ काम में हिजड़ों का नाचना तो बनता भी है। पाँच सौ साल की तपस्या, विश्वास, भरोसे और खून गिरने के बाद रामलला को अयोध्या में अपना बसेरा मिल ही गया। प्राण प्रतिष्ठान समारोह से वैसे तो कुछ बातें अच्छी हुई, कुछ बुरी, लेकिन पॉजिटिवली देखे तो सारी बातें अच्छी हुई। ऑफ कोर्स प्राण प्रतिष्ठान का इतना बड़ा समारोह अच्छी बात थी। पूरे देश में दिवाली मनाया गया, ये अच्छी बात थी। बॉलीवुड और साउथ के एक्टर्स का राम के प्रति प्रेम अच्छी बात थी। इवन जो लोग इनविटेशन दिए जाने के बाद भी प्राण प्रतिष्ठान समारोह में नहीं गए, वो भी अच्छा ही था। हमें इंसानी भेष वाले सांपों का पता चला। मुंबई के मीरा रोड पर यात्रा निकाले जाने पर मुस्लिमों द्वारा पथराव अच्छा है, इन लोगों के चेहरे से नकाब उतर गए। वहीं arfa khanum, जिसके बारे में बात करने से वैसे तो मुझे उल्टियां आती हैं और उसका मकसद भी यही रहता है कि उसे गालियां दी जाए ताकि वो फेमस हो जाए, इसी मकसद से वो उलुल जुलुल बयान करती है। अब दो कौड़ी की औरत जो अपने हथनी फिगर को फोटोशॉप करके सबको दिखाती है, उसकी बात और घोड़े की पाद में ज़्यादा अंतर नहीं होता। ये वो औरत है जो मुस्लिम लड़कियों को हिजाब का पाठ पढ़ाती है और खुद लंदन अमेरिका निकल जाती है और वहां अपने फोटोज में अपना फिगर दिखाती है। खैर, इसको ये लगा कि Bhagwa झंडा इसके सीने में गाड़ दिया गया हो। हम तो चाह रहे थे कि इतने भगवे झंडे इसको नजर आए ताकि इसे अपने हर अंग में वो झंडा गड़ा महसूस हो। खैर जाने दो। Ayodhya mandir का निर्माण हो गया, लोगों का आना जाना शुरू हो गया और पहले दिन ही यहाँ रिकॉर्ड तोड़ पांच Lakh श्रद्धालुओं का आगमन हुआ। वो भी तब जब मंदिर सुबह के सात से साढ़े ग्यारह तक और शाम को दो से सात बजे तक ही खोला गया था। मंदिर का निर्माण चंदे के पैसों के ब्याज से ही बनकर तैयार हो गया और दो मुंहे सांप कह रहे थे कि मंदिर पर इतना पैसा क्यों व्यर्थ किया जा रहा है। खैर ये बात सब समझते हैं कि मंदिर के बनने से रोजगार में कितनी बढ़ोतरी होने वाली है, मतलब मंदिर के फायदे सब समझते हैं और उसके बाद भी जो इस पर सवाल उठाता है उसके लिए हमारे बिहार में कहावत है, सुतल आदमी के ना उठाबे जगल के के ना उठेते। अर्थात सोए आदमी को जगाया जा सकता है, लेकिन जो सोने की एक्टिंग कर रहा हो उसे आप नहीं उठा सकते। गुजरात में जब वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति बनाई गई थी तो अनेकों यूट्यूबर्स जो खुद को सो कॉल्ड अर्थशास्त्री समझते थे, उन्होंने खूब गुना भाग करके बताया था कि यहाँ इतने ही विजिटर्स आएंगे, इससे इतने पैसे आएंगे और ले दे के ये नुकसान का सौदा है। लेकिन ठीक उसके विपरीत पहले साल में केवल टूरिस्ट के आने से यहाँ पर बयासी करोड़ की कमाई हुई थी। अब वही बात Ayodhya mandir के लिए भी कही जा रही थी, लेकिन पहले दिन कुछ घंटों के लिए खुले मंदिर में पांच Lakh लोगों का आगमन हुआ है और दर्शन करने वाले श्रद्धालुओं की संख्या इतनी बढ़ गई है कि फिर से अयोध्या में एंट्री बंद कर दी गई है। मंदिर के प्राण प्रतिष्ठान के बाद rajpalyadav की एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है, जिसमें वो हाथ में Bhagwa झंडा लिए मगन होकर नाचते और श्री राम के नारे लगाते दिखे। इस वीडियो की पॉपुलैरिटी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के भगवान राम की पूजा करते वीडियो के टोटल लाइक्स थे 11.8 मिलियन, लेकिन सड़क के बीचों बीच Bhagwa झंडा हाथ में लिए मगन राजपाल की इस वीडियो के अभी तक 12.1 मिलियन लाइक्स आ चुके हैं। दरअसल rajpalyadav अक्सर न्यूट्रल ही दिखे हैं, लेकिन उनके श्री राम के प्रति ऐसी दीवानगी ने लोगों को शौक करके रख दिया है। एक bollywoodactor जिसे कोई भी बयान देने से पहले सौ बार सोचना पड़ता है कि कहीं हमने ये बोल दिया तो दूसरे धर्म के लोग नाराज ना हो जाएं, वहां rajpalyadav ने खुलकर अपना राम प्रेम दिखाया। ये छोटी बात नहीं है। वहीं ranbirkapoor का धोती पहनकर समारोह में आना भी सुखद अनुभूति देता है। हालांकि एक्टर्स का सब कुछ पीआर डिसाइड करती है, वो कुछ भी बिना वजह के नहीं करते, तो ऑब्वियसली पीआर ने डिसाइड किया होगा कि उन्हें समारोह में जाना है या नहीं जाना है, उन्हें क्या पहनना है। jackieshroff का अलग ही राम प्रेम देखने को मिला जब वो मंदिर की सीढ़ियों को पोछा लगाते दिखे एक वीडियो में। साउथ के एक्टर्स चिरंजीवी, रामचरण, मोहनलाल, रजनीकांत आदि के भगवान में श्रद्धा इनकी फिल्मों में भी दिखती ही थी। साउथ फिल्म्स के प्रसिद्ध एक्टर सुमन तलवार ने अयोध्या में पदयात्रा तक की। इसके अलावा कुछ खास बातें थी कि Ayodhya mandir के निर्माण के बाद एक मजदूर के बारे में पता चला कि तीन महीने पहले उसने मंदिर बना रहे कॉन्ट्रैक्टर से जुगाड़ लगाकर वहां मजदूरी का काम शुरू किया। मंदिर बनने के बाद पता चला कि वो गुजरात का एक अमीर कॉन्ट्रैक्टर है जिसके पास ऑडी जैसी गाड़ियां भी हैं, लेकिन केवल अपने राम प्रेम के कारण तीन महीने उसने मंदिर बनाने में मजदूरी कर अपना योगदान दिया। जब बाबरी मस्जिद ढाई गई थी तब झारखंड की सरस्वती देवी ने प्रण लिया था कि अब वो तभी बोलेगी जब Ram mandir का निर्माण होगा, और अब तीस वर्षों बाद उन्होंने अपना मौन व्रत तोड़ा है।
उन्हें मौनी माता भी कहा जाता है। तो ऐसी अनेकों घटनाएं घटी इस समारोह के होने से, जिससे दिल गदगद हो गया। जय हिंद, वंदे मातरम।